दोस्तों, आज हम एक थाईलैंड की मूवी की स्टोरी एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। उस मूवी का नाम है Khun Phaen. थाईलैंड में एक नदी के पास बहुत बड़ा गांव होता है, तो वहाँ पर एक इंटरनेशनल ट्रेड शो रखा जा रहा होता है। ये गांव करीबन सौ साल पुराना होता है और उसमें कई सालों से शांति होती है। ये गांव करीबन सौ साल पुराना होता है और उसमें कई सालों से शांति होती है। कहा जाता है कि एक मिस्टीरियस फोर्स है जिसका नाम है उतामार्थ। ये फोर्स इस किंगडम की रक्षा करते हैं। तो एक बार चियांगिन नाम का एक शमन था जो कि अपनी आर्मी को लेकर इस गांव पर हमला करने के लिए आया था। चियांगिन को ब्लैक मैजिक भी आता था, पर वो उत्तमार्थ के सामने नहीं टिक पाया और इस वजह से उसे अपनी एक आंख भी गंवानी पड़ी। बहुत से लोग समझते हैं कि ये एक कहानी है क्योंकि किसी ने भी उत्तमार्थ फोर्स को नहीं देखा है। लड़का होता है जो कि इस कहानी पर बिलीव करता है, उसका नाम होता है केऊ। केऊ को लगता है कि उसके फादर भी इस आर्मी में थे, पर लोग उसकी बात का यकीन नहीं मानते हैं क्योंकि उसे अपने फादर का फेस भी याद नहीं होता है। केऊ को एमनेजिया होता है, उसे बचपन की कोई भी बात याद नहीं होती है। केऊ अपने दोस्त पैच के साथ यूनिफॉर्म पहन लेता है और जाके लोगों को चेक कर रहा होता है कि उनने ड्रिंक करी है या नहीं। फिर केऊ आगे बढ़ता है तो फिर आगे एक आदमी और एक औरत होते हैं। आदमी ने अपने मुंह पर एक मास्क लगा रखा होता है। फिर केऊ उस आदमी से बात कर रहा होता है जिसने कि मास्क पहन रखा होता है। तो फिर वो आदमी केऊ से बोलता है, क्या तुम सच में पुलिस वाले हो? फिर जिस आदमी ने मास्क पहन रखा होता है वो देखता है कि थोड़ी ही दूर पर दो लोग हैं जो कि पुलिस वाले हैं और उन्होंने यूनिफॉर्म नहीं पहन रखी है और वो अपने बॉस से शिकायत कर रहे हैं कि दो लोगों ने हमारे कपड़े चुरा लिए। फिर वो पुलिस वाले केऊ और पैच को देख लेते हैं और केऊ पैच वहाँ से भाग जाते हैं। जिस आदमी ने मास्क पहन रखा होता है वो भी वहाँ से जा रहा होता है। तो फिर पुलिस वाले देखते हैं कि जो उनके पास व्हीकल है उसके पीछे केऊ और पैच दोनों लटके हुए हैं। फिर पुलिस वाले भी उनका पीछा करने लग जाते हैं और उन पर एरो शूट कर रहे होते हैं। जैसे ही वो एरो शूट करते हैं तो फिर वो दोनों उस बॉक्स के अंदर चले जाते हैं। तो फिर जब उस बॉक्स के अंदर जाते हैं वहाँ पर एक बॉडी होती है एक आदमी की। थोड़ी देर बाद वो पुलिस वाले फायर एरो शूट करते हैं तो फिर उस पूरे व्हीकल में आग लग जाती है। केऊ और पैच वो दोनों आग बुझाने की कोशिश कर रहे होते हैं पर वो नहीं बुझा पा रहे होते। तो फिर वो एक जगह से व्हीकल को तोड़ देते हैं और ताकि वो बाहर निकल सके। वहाँ से एक दूसरा व्हीकल जा रहा होता है, फिर वो दोनों उस व्हीकल पर कूद जाते हैं। इसी तरीके से वो दोनों वहाँ से बचने में कामयाब हो जाते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि उस आदमी की व्हीकल में एक आदमी की बॉडी थी और वो आदमी ज़िंदा था। वो आदमी उसे एक जगह पर लेकर जाता है। फिर वहाँ पर एक शमन आता है और वो उस आदमी से बात कर रहा होता है जिसे कि वो मास्क वाला आदमी लेकर आया होता है। वो शमन उससे बोल रहा होता है कि देखो तुमने मेरे साथ क्या किया था। शमन की एक आंख नहीं होती है, तो फिर वो बोल रहा होता है कि अब मेरी बारी है तुमसे बदला लेने की। अभी उस शमन की आंख में से एक सांप निकलता है और वो जाके उस आदमी की आंख को काट लेता है और उसके अंदर जितना ही ब्लड होता है उसे वो सक कर लेता है। फिर वो शमन बोलता है कि ये असली फेरिया डेको नहीं है। तो फिर लड़की माफ़ी मांगती है और उससे कह रही होती है कि हम अगली बार ज़रूर फेरिया डेको को लाएंगे। फेरिया डेको शायद से उत्मार्थ फोर्स का लीडर होता है। फिर वो मास्क वाला आदमी बोलता है कि अभी बहुत बड़ा सेलिब्रेशन होने वाला है क्योंकि प्रिंस पिंतोंग यहाँ पर आने वाले हैं और उन्हें नया राजा बनाया जाएगा लंचांग का। वहाँ पर ज़रूर फेरिया डेको आएगा।
उस लड़की का नाम होता है रश्मि शीचान और जो आदमी मांस वाला होता है उसका नाम होता है मूंग कैयोंग। अगले दिन केऊ और पैच गाँव में पहुँचते हैं तो फिर उन्हें पता चलता है कि चांग का कॉन्सर्ट होने वाला है। वो दोनों कॉन्सर्ट देखने के लिए जाते हैं तो फिर वहाँ पर चांग के साथ एक लड़की भी होती है जिसका नाम होता है पिम। फिर थोड़ी देर बाद वहाँ पर लड़ाई होने लग जाती है तो फिर वहाँ पर पुलिस वाले आते हैं और वो उन सबको पकड़ कर ले जा रहे होते हैं। फिर चांग और पिम दोनों रिक्वेस्ट करते हैं पुलिस वालों से कि आप केऊ और पैच को छोड़ दो। फिर केऊ और पैच दोनों चांग के पास जाते हैं और उसे thank you बोल रहे होते हैं। तो फिर चांग केऊ से कहता है कि बहुत टाइम हो गया तुम्हें देखे हुए। केऊ को कुछ भी याद नहीं होता है। तो फिर चांग बताता है कि इसका नाम पिम है। तभी थोड़ी देर बाद एक आदमी आता है और वो चांग और पिम को बुला रहा होता है कि वो दोनों स्टेज पे चलें। फिर जैसे ही पिम और चांग दोनों पीछे मुड़कर देखते हैं तो फिर वहाँ पर केऊ और पैच नहीं होते हैं। फिर केऊ और पैच दोनों जा रहे होते हैं, तभी रास्ते में उन्हें कुछ कैदी मिलते हैं, वो जेल से भागकर आ रहे होते हैं। तो फिर उनसे कहते हैं कि तुम यहाँ से भागो, तो फिर वो नहीं भागते। जैसे वो आगे बढ़ते हैं तभी वहाँ पर पुलिस वाले आते हैं और वो केऊ और पैच दोनों को पकड़ लेते हैं। केऊ जेल में होता है और वो सो रहा होता है, तो फिर उसे एक ड्रीम आ रहा होता है। उस ड्रीम में वो अपने फादर के साथ होता है और वो एक ट्री के सामने खड़ा होता है। केऊ के फादर उससे पूछते हैं कि जब तुम इस ट्री को देखते हो तो फिर तुम्हें क्या दिखता है? तो फिर केऊ बताता है कि इस ट्री को एक थंडर ने मार दिया है। फिर केऊ के फादर उसे ऊपर देखने के लिए बोलते हैं और कहते हैं कि इस पेड़ पर एक नई टहनी उग रही है, इसका मतलब कि थंडर इसकी मौत का कारण नहीं है बल्कि इसके रिवाइवल का कारण है। तभी केऊ अपने फादर के साथ उस पेड़ के अंदर जाता है और उसके फादर के हाथ में एक स्वॉर्ड होती है और वो उस पेड़ में गाड़ देते हैं। अचानक से वो ड्रीम चेंज हो जाता है और जो केऊ होता है वो भाग रहा होता है, उसके पीछे कुछ बच्चे बड़े होते हैं और कह रहे होते हैं कि तुम ट्रेटर के सन हो। थोड़ी देर बाद केऊ और पैच को होश आता है। फिर थोड़ी देर बाद उनकी जेल में तीन आदमी आते हैं। फिर केऊ उनसे बातें करने लग जाता है। थोड़ी देर बाद पैच को पता चलता है कि वो तीनों आदमी गोस्ट हैं। थोड़ी देर बाद उनके चैम्बर में एक कुत्ता आता है और वो उनसे बात कर रहा होता है। तभी जो पैच होता है वो बेहोश हो जाता है। फिर वो डॉग एक इंसान बन जाता है और वो केऊ को बताता है कि मेरा नाम डेट है और मैं एक विजर्ड हूँ। फिर केऊ डेट से बोलता है कि तुम यहाँ पर इसलिए हो क्योंकि तुमने लोगों को चीट करा होगा। फिर डेट केऊ से बोलता है कि तुम नहीं जानना चाहते कि तुम्हारे फादर कौन है। तो फिर केऊ बोलता है तुम्हें पता है मेरे फादर कौन थे। फिर डेट बताता है कि ये ज़रूरी नहीं है कि तुम्हारे फादर कौन थे, बल्कि ये ज़रूरी है कि तुम कौन हो। डेट एक पेपर निकालता है और बोलता है कि ये तुम्हें खुद पढ़ना पड़ेगा। फिर डेट बोलता है कि ये जेल सूटेबल नहीं है तुम्हें पढ़ाने के लिए।
थोड़ी देर बाद।
केयू और पैच की बेल हो जाती है। जैसे ही वो दोनों बाहर जाते हैं, जो डेट होता है वो केयू के रूप में बदल जाता है। जिन्होंने उन दोनों की बेल कराई होती है वो केयू की मॉम होती है। फिर केयू अपनी मॉम से पूछता है कि मेरे फादर कौन थे, आपने मुझे आज तक क्यों नहीं बताया उनके बारे में। फिर केयू की मॉम बोलती है कि तुम्हारे फादर बहुत ही अच्छे इंसान थे, तुम सिर्फ ये याद रखो। केयू एक जगह पर अकेला बैठा होता है, तभी उसे आवाज़ सुनाई देती है डेट की और वो उससे बोल रहा होता है कि अब तुम मैजिक सीखना चाहते हो। तभी अचानक से डेट केयू को अपनी जगह पर टेलीपोर्ट कर देता है। फिर केयू डेट से मिलता है और डेट उसे ले जा रहा होता है। तभी जो डेट होता है वो मनाओ को बुलाता है। मनाओ एक बच्चा होता है। केयू को एक जगह पर बैठाया जाता है और जो मनाओ होता है उसके मुंह से बहुत ही लाइट निकल रही होती है और वो एक तरीके से प्रोजेक्टर का काम कर रहा होता है। डेट बताता है कि प्राण के यूज़ से हम मैजिकल फोर्सेस को क्रिएट कर सकते हैं।
डैड बताता है कि हर एक मंत्र अलग तरीके से काम करता है। फिर वो मनाओ को भेजता है एक बुक लाने के लिए। फिर डैड बताता है कि इस बुक में नाइन अलग अलग ब्रांचेज हैं अलग अलग मास्टर्स की, और आज तक कोई भी इन नाइन ब्रांचेस को ख़त्म नहीं कर पाया है। डैड बताता है कि जो फर्स्ट स्पेल है वो टेलीपोर्टेशन का है। तो फिर जो केहू होता है उस स्पेल को पढ़ने लग जाता है। डैड बता रहा होता है कि इस स्पेल के ज़रिए तुम किसी से भी मिल सकते हो और जहाँ पर जाना चाहते हो वहाँ पर जा सकते हो। जैसे ही केहू वो स्पेल ख़त्म करता है तो फिर वो वहाँ से गायब हो जाता है। केहू एक जगह पर पहुँच जाता है, वहाँ पर पिम होती है। तो फिर पिम अपनी एक दोस्त से बात कर रही होती है और उसे बता रही होती है कि जो केहू है वो मेरा बचपन का दोस्त है और शायद वो मुझे अब भूल चुका है। केहू वहाँ से कहीं और जाता है तो फिर इसे वो आदमी दिखाई पड़ता है जिसने कि वो मास्क पहन रखा होता है। फिर केहू उस आदमी का पीछा करता है तो फिर जो आदमी होता है वो रश्मि चांद से बात कर रहा होता है। थोड़ी देर बाद केहू वहाँ से चला जाता है। फिर उसे चैंग मिलता है और पिम मिलती है। फिर वो दोनों उसको ले जाते हैं अपने पेरेंट्स से इंट्रोड्यूस कराने के लिए। फिर पिम इंट्रोड्यूस कराती है कि ये मेरे बचपन का दोस्त है, इसका नाम केहू है। तो फिर केहू जब वहाँ पर बैठता है तो फिर वहाँ पर जो लेडीज़ होती हैं वो उसके बारे में कुछ उल्टा सीधा बोल रही होती हैं। फिर केहू बोलता है कि मुझमें क्या प्रॉब्लम है। तो फिर वहाँ पर चैंग के डैड होते हैं और वो उससे बोलते हैं कि तुम एक देशद्रोही के बेटे हो, जो तुम्हारे डैड थे कुनकुराई, वो एक देशद्रोही थे। वहाँ पर जो लेडीज़ होती हैं वो बोल रही होती हैं कि तुम एक देशद्रोही के बेटे हो और तुमने किसी कम्युनिटी को सर्व नहीं किया है। थोड़ी देर बाद केहू वहाँ से चला जाता है तो फिर उसके पीछे चैंग और पिम भी जाते हैं। फिर चैंग उससे बोल रहा होता है कि कोई भी तुम्हारे बारे में कुछ भी कहे पर तुम हमारे फ्रेंड हो। फिर केहू उन दोनों को कहीं पर लेकर जाता है तो फिर पिम केहू से बोल रही होती है कि तुम्हें वो टाइम याद नहीं कि जब हम बच्चे थे। फिर पिम कहती है कि जब तुम वहाँ से चले गए थे तो फिर मेरे पेरेंट्स ने चैंग से मेरी इंगेजमेंट तय कर दी थी और चैंग ने मुझसे पूछा था कि अगर तुम मुझसे इंगेजमेंट करना चाहती हो तभी मैं तुम्हारे साथ करूँगा। केहू बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए खुश हूँ। तो फिर पिम बोलती है कि बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि मैं चैंग की दौलत चाहती हूँ। फिर चैंग ने अपनी दौलत छोड़ दी और वो मिलिट्री में भर्ती होने जा रहा है। केहू बोलता है अगर मैं उसकी जगह होता तो फिर मैं भी सेम ही करता। फिर पिम बोलती है क्या तुम भी मिलिट्री में भर्ती हो जाओगे? तो बोलता है कि वो मुझे मिलिट्री में नहीं लेंगे क्योंकि मैंने किसी भी कम्युनिटी को सर्व नहीं किया है। फिर वहाँ पर चैंग आता है, जब उसे पता चलता है तो फिर वो बोलता है कि इस चीज़ की तुम दिक्कत मत लो। फिर केहू और पैस दोनों अगले दिन मिलिट्री में भर्ती होने के लिए जाते हैं। तो फिर वहाँ पर जो मिलिट्री का ऑफिसर होता है वो उनसे पूछ रहा होता है कि तुम कौन से क्लैन से हो। फिर वहाँ पर चैंग आता है और वो ऑफिसर से कहता है कि ये मेरी फैमिली को सर्व कर रहे थे। तो फिर वो ऑफिसर उन्हें अंदर जाने देता है। वहाँ पर आर्मी के कई ग्रुप बनाए जा रहे होते हैं, जो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं उन्हें अलग ग्रुप में रखा जा रहा होता है। चैंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, इस वजह से फॉक्स यूनिट भेजा जाता है। तो फिर जो केहू होता है वो पैस से बोल रहा होता है कि तुम स्ट्रॉन्ग मत दिखना, इस वजह से ये हमें किसी कमज़ोर यूनिट में डाल देंगे। फिर केहू जब जाता है तो फिर वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा होता है। फिर जैसे ही वो उसे फॉक्स यूनिट में भर्ती करने जा रहे होते हैं तो फिर केहू बीमारी का बहाना बनाता है। फिर वो केहू को एक दूसरी यूनिट में ट्रांसफ़र कर देते हैं। फिर रात को केहू, पैच और उसका एक और साथी होता है, वो तीनों पहरेदारी कर रहे होते हैं। तभी उन्हें वॉल पर एक निशान दिखाई देता है।
थोड़ी देर बाद केऊ डेड से मिलने के लिए जाता है तो फिर उससे पूछ रहा होता है, क्या तुमने उत्मार्थ फोर्स के बारे में सुना है? डेड बोलता है, क्या वो सीक्रेट फोर्स? तो फिर केऊ बोलता है, क्या वो सच में थी? फिर डेड बोलता है कि मुझे उनके बारे में कुछ भी नहीं पता है। तो फिर डेड उससे पूछता है कि तुम क्या जानना चाहते हो? फिर केऊ बोलता है कि मैं जानना चाहता हूँ कि वो फोर्स लोगों को कैसे बचा लेती थी बिना किसी के नज़र में आए। फिर केऊ डैड से बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है कि वर्ल्ड मुझे कैसे याद रखेगा? तो फिर डैड बोलता है कि ये तुम्हारे ऊपर है कि तुम कैसे चाहते हो कि वर्ल्ड तुम्हें याद रखे। फिर डैड केऊ को अपने साथ ले जाता है और वो उसे पढ़ाना स्टार्ट करता है। अगले दिन केऊ पैच और उसके साथी को पनिशमेंट मिली होती है, तभी वहाँ पर कुछ सोल्जर आते हैं और उनसे उनकी लड़ाई हो जाती है। तो फिर वो सोल्जर केऊ पैच और उसके साथी को बहुत बुरी तरीके से पीटते हैं। फिर वहाँ पर डेट आता है और वो केऊ से बोल रहा होता है कि तुम अभी रेडी नहीं हुए हो। फिर डेट केऊ की ट्रेनिंग स्टार्ट कर देता है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वहाँ पर एक ट्रेड शो चल रहा होता है, तभी वहाँ पर एक फॉरेनर आता है और वो पिम से मिलता है। तो फिर वो पिम को अपनी वाइफ से इंट्रोड्यूस कराता है। जो उस फॉरेनर की वाइफ होती है वो रश्मि चांद होती है। केऊ एक सामान ले जा रहा होता है, तभी वो रास्ते में रश्मि चांद को देख लेता है। तो फिर रश्मि चांद कहीं जा रही होती है और वो उसका पीछा करने लग जाता है। फिर केऊ एक रूम में पहुंच जाता है, तो फिर वहाँ पर रश्मि चांद होती है और वह केऊ को बेहोश कर देती है। काफ़ी देर बाद केऊ को होश आता है, तो फिर जब वो वहाँ पर देख रहा होता है वहाँ पर कुछ पेंटिंग्स होती हैं। फिर केऊ वहाँ पर एक पेंटिंग को देख रहा होता है, तो फिर उसे कुछ अपनी बचपन की यादें याद आ रही होती हैं। फिर वहाँ पर पिम आती है और वो दोनों बातें कर रहे होते हैं। तो फिर पिम बताती है कि इसको मैंने डिज़ाइन किया है। फिर तभी वहाँ पर कुछ सोल्जर आते हैं, तो फिर पिम केऊ को लेकर एक जगह पर छुप जाती है। फिर केऊ पिम से बोल रहा होता है शायद मैंने उसे कहीं पर देखा है। फिर थोड़ी देर बाद जब वो वहाँ से बाहर निकलते हैं तभी वहाँ पर चैंग आ जाता है। फिर केऊ वहाँ से चलाता है। तो फिर अगले दिन ट्रेनिंग हो रही होती है, जो चांग होता है वो केऊ को अपना पार्टनर चुनता है लड़ने के लिए। फिर चांग बहुत ही सीरियस में लड़ता है केऊ से, तो फिर वो केऊ से बोल रहा होता है कि तुम्हें और ट्रेनिंग लेनी होगी। फिर केऊ डेड के साथ ट्रेनिंग चालू कर देता है। तो फिर कुछ दिन बीतने के बाद उसका दोबारा कंपटीशन होता है चांग से, तो फिर वो चांग से जीत जाता है। कुछ दिनों बाद एक हॉर्स होता है जिसे कि कोई काबू नहीं कर पा रहा होता है। तो फिर थोड़ी देर बाद वहाँ पर केऊ पहुँचता है और वो अपना एक स्पेल पढ़ता है और उस घोड़े को काबू कर लेता है। चैंग अपने फादर के पास जाता है, तो फिर जो उसके फादर होते हैं वो उस पर गुस्सा कर रहे होते हैं क्योंकि वो कंपटीशन हार गया होता है। सारे ऑफिसर्स को उनकी यूनिफॉर्म दी जा रही होती है और जो केऊ होता है उसे चीफ बनाया जाता है यूनिट का। फिर केऊ पिम के पास जाता है और उस पर एक स्पेल करता है। फिर उसके बाद वो दोनों घूमने के लिए जाते हैं। जब वो वापस आते हैं केऊ पिम पर दोबारा स्पेल करता है ताकि जो भी उन दोनों के बीच में हुआ है आज रात वो भूल जाए। फिर केऊ वहाँ से जा रहा होता है, फिर वहाँ पर चैंग आता है, तो फिर वो पिम से बोलता है कि मैंने अपना वादा नहीं निभा पाया, मैं चीफ ऑफिसर नहीं बन पाया। पिम बोलती है कि तुमने मुझे कभी भी डिसअपॉइंट नहीं किया है। फिर थोड़ी देर बाद चैंग पिम को किस कर लेता है। वहाँ पर केऊ भी होता है पर वो दोनों उसे नहीं देख पा रहे होते हैं। फिर जब केऊ बाहर जाता है तो फिर वहाँ पर उसका सीनियर होते हैं और वो उससे बोल रहे होते हैं कि तुमने हमसे झूठ कहा, तुमने किसी भी क्लैन को सर्व नहीं किया। इस वजह से वो केऊ और पैच को वहाँ से निकाल देते हैं। केऊ, पैच और उनका जो साथी होता है वो एक जगह पर बैठे होते हैं। फिर थोड़ी देर बाद पैच और जो उसका साथी होता है वो एक आदमी का पीछा कर रहे होते हैं। इस आदमी का वो पीछा कर रहे होते हैं वो रश्मि चांद से मिलता है और वो उन्हें बताता है कि प्रिंस आने वाले हैं सेरेमनी में, तभी वहाँ पर जो काइट उड़ रही होंगी उनमें से हम किसी में एक बम लगा देंगे, वहाँ पर जब धमाका होगा तब हम प्रिंस को वहाँ से उठा लेंगे।
फिर पैच अपने साथी के साथ केहू के पास जाता है और वो उसे ये सब बताता है। फ़ंक्शन स्टार्ट हो रहा होता है तो फिर वहाँ पर फेरिया चैन भी होता है। जो आदमी रश्मि जान से मिलने गया होता है, वो फेरिया डेगो को मारने जा रहा होता है, तभी वहाँ पर केहू आता है और वो उस आदमी को मार देता है। तो फिर जितने भी सोल्जर्स वहाँ पर होते हैं, वो समझ रहे होते हैं कि केहू फेरिया डेको को मारने के लिए आया है। फिर केहू वहाँ से भागने लग जाता है तो फिर वो एक जगह पर होता है, फिर वो वहाँ पर टेलीपोर्टेशन वाला स्पेल पड़ता है और वो फिर उसी जगह पर पहुँच जाता है जहाँ पर वो अपने फादर के साथ आया था। फिर केहू उस पेड़ के अंदर जाता है तो फिर वहाँ पर वो स्वॉर्ड होती है। जैसे ही वो स्वॉर्ड को छूता है तभी उस पेड़ के ऊपर दोबारा ठंडर गिरती है। जैसे ही केहू उस स्वॉर्ड को छूता है तो फिर वैसे ही उस पेड़ पर ठंडर गिरती है। फिर उसे अपने पास्ट के बारे में याद आ रहा होता है। फिर उसे याद आता है कि उसके डैड ने उससे कहा था कि ये स्वॉर्ड तुम्हारी हेल्प करेगी सच्चाई को जानने में। केहू को पता चलता है कि उसके डैड ने उसके ऊपर एक स्पेल किया था ताकि वो उनके बारे में सब कुछ भूल जाए। केहू स्वॉर्ड को लेता है और अपने साथियों के पास जाता है तो फिर वो पैलेस की ओर जा रहे होते हैं जहाँ पर वो प्रिंस होता है। तो फिर वो देखते हैं कि काइट में एक्सप्लोजिव है। फिर केहू कोशिश करता है कि जो काइट है वो पैलेस में ना गिरे ताकि वहाँ पर कोई धमाका ना हो। जो प्रिंस होता है वो पिम को ढूंढ रहा होता है तो फिर पिम एक जगह पर छुपी होती है, तभी वहाँ पर रश्मि चाँद आती है और वो प्रिंस को अपने साथ ले जाती है। पिम रश्मि चाँद का पीछा करने लग जाती है तो फिर केहू को पता चलता है कि पिम की जान खतरे में है। फिर केहू भी उन सबके पीछे जा रहा होता है तो फिर रास्ते में उसे चैंग भी मिल जाता है। फिर वो दोनों साथ मिलकर जा रहे होते हैं, तभी रास्ते में उनके दो आदमी आ जाते हैं। इसी तरीके से चांग और केहू उन दोनों को हरा देते हैं। फिर जब वो अंदर जाते हैं तो फिर वहाँ पर एक बहुत पुराना घर होता है। जब वो घर के अंदर जाते हैं तो फिर जो केहू होता है वो उस आदमी से लड़ने लग जाता है और जो चांग होता है वो रश्मि चाँद से लड़ने लग जाता है। वहाँ पर प्रिंस और पिम दोनों बेहोश होते हैं तो फिर उस प्रिंस को होश आता है और वो एक जगह पर चला जाता है। वहाँ पर वो शमन होता है। केहू उस आदमी पर अपना स्पेल कर रहा होता है पर उस पर कोई भी कामयाब नहीं हो पा रहे होते। तो फिर किसी तरीके से केहू उस आदमी को बेहोश कर देता है और जो चांग होता है वो रश्मि चाँद को मार देता है। फिर केहू और चांग शमन के पास जाते हैं तो फिर वो शमन बोल रहा होता है कि फेराइट डेक और उतमात फोर्स कहाँ पर है। दोनों मिलकर शमन को नहीं हरा पा रहे होते। तो फिर केहू अपनी स्वॉर्ड लेकर उसे मारने जा रहा होता है, तभी उसके स्वॉर्ड में अचानक से लाइटनिंग आती है और वो शमन को मारने जा रहा होता है। तो फिर वो शमन एक शील्ड बनाता है, जैसे वो लाइटनिंग शील्ड पर गिरती है तो फिर वो वहाँ से डिफ्लेक्ट हो जाती है। लाइटनिंग डिफ्लेक्ट होके चैंग के सर के पास से गुजर जाती है। फिर वो सारे वहाँ पर बेहोश हो जाते हैं। तो फिर जो शमन होता है वो बिल्कुल ठीक होता है। फिर वहाँ पर फेराइडेगा आता है और उसके साथ उतमार्थ फोर्स होती है। फिर फेराइडेगा अपना एक स्पेल पड़ता है, वहाँ पर एक बहुत बड़ा क्रिएचर आता है और वो शमन को मार देता है। थोड़ी देरों बाद केहू फायरेडेको से मिलने जाता है तो फिर उससे पूछता है कि तुम अपनी लाइफ के साथ क्या करोगे, तो फिर केहू कुछ भी जवाब नहीं देता। केहू वहाँ से जा रहा होता है तो फिर वहाँ पर पिम की एक फ्रेंड आती है और उसे बताती है कि वो उससे मिलना चाहती है। केहू वहाँ पर जाता है मिलने के लिए तो फिर वहाँ पर एक बॉक्स होता है और उसमें एक फैब्रिक होता है, उस फैब्रिक पर कुछ लिखा केहू उसे पढ़ता है तो फिर उस पर लिखा होता है कि मैं कभी नहीं भूलूंगी। तो फिर उसे याद आता है कि जो उसने स्पेल किया था पिम पर वो काम नहीं करा था। अगले दिन केहू अपने सफ़र पर निकल रहा होता है तो फिर जो उसकी मॉम होती है उसे एक बॉक्स देती है और कहती है कि ये तुम्हारे डैड ने तुम्हें देने के लिए कहा था, जिसमें तुम अपनी चॉइस कर लो। फिर केहू अपनी जर्नी पर निकल जाता है। जो चैंग होता है उसका इलाज चल रहा होता है।
पिम चैंग के साथ बैठी होती है और वो उसे गले लगाती है। तो फिर जो चैंग के सर के ऊपर वाले बाल होते हैं वो सारे गायब हो चुके होते हैं लाइटनिंग की वजह से। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वो मांस वाला आदमी बेहोश हो जाता है, तो फिर अब उसे होश आता है। जब वो अपना मांस उतारता है तो फिर वो और कोई नहीं बल्कि केओ के डैड होते हैं। मूवी को I am D B ने 6.1 रेटिंग दी है और माई ड्रामा लिस्ट ने 6.8 रेटिंग दी है। ये मूवी 2019 में रिलीज़ हुई थी। मूवी की मेन कास्ट है मारियो मॉरर ने केओ का किरदार निभाया है, यांग वेरी ने पिम का, फिलिप ने चैंग का किरदार निभाया है।